हेलो फ्रेंट्स, डू सब्सक्राइब एंड क्लिक ओन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वल्कम फ्रेंट्स, अलफद दिन पर, एक्सल टोटोरियल में आगे कंटिन्यू करते हैं अपने मैथ एंड ट्रिगनोमेटरी फॉर्मले को जिसमें आगे हम आज की क्लास में सीखने वाले हैं GCD याने की Greatest Common Divisor ऐसा नंबर जो हमारे डाले गए पेरामिटर्स को डिवाइट करता है और हाइस नंबर है LCM जिसके लिए हम यूज करते हैं अपना Least Common Multiplation हमारा होता है जिसमें तीनो जो भी पेरामिटर हमने पास कराए हैं उन सब की यहाँ पर LCM को calculate करके वो दिखाता है Round Up, Round Down and Round हमारे decimal value को change करने के लिए होते हैं कि हमें decimal के बाद next number चाहिए या वही number रखना है वो सब हम round formula में सीखेंगे तो आइए practically सबसे पहले हम इन formula को देख लेते हैं सबसे पहले हम use करने वाले हैं GCD यानि की greatest common divisor आप देख पाएंगे यहाँ पर message भी show कर रहा है return the greatest common divisor टैब कमांड आप प्रेस करेंगे parenthesis अपने आप open हो जाएगा यहाँ पर आप as a parameter पास कराएंगे जो जो numbers आप डालना चाहते हैं और उन में से find out करना चाहते हैं यहाँ पर जो common divisor होगा सबसे highest वो है 2 अगर हम इसे f2 से edit कर लें और यहाँ पर डाल देते हैं 36 तो जो highest number है वो है 12 क्योंकि 12 खुद को to divide करी रहा है साथी साथ 36 को भी divide कर रहा है अगर हम यहाँ से एक छोटा number डाल देते हैं suppose हम यहाँ पर डाल देते हैं 16 तो यहाँ पर हमें जो value मिलते है रही है वो है 4 क्योंकि 4 number तीनों numbers को divide कर भी रहा है और highest वो common divisor है तो यह था हमारा gcd इसी तरीके से हम lcm का इस्तमाल करते हैं उसके लिए सबसे पहले equal formula का use करते हुए equal symbol का use करते हुए lcm हमने यहाँ पर pass करा दिया है जितने भी हम number यहाँ पर parameter pass कराएंगे उनमें least common multiplication हमें find out करके वो return कर देगा तो यहाँ पर जो हमने pass कराया था 3, 4 and 5 यानिकि 3, 4s are 12 and 12, 5s are 16 यहाँ पर 60 हमें result निकल के दिखाई दे रहे हैं suppose हम यहाँ पर 2 और pass करा देते हैं तो उस case में भी हाँ पर 60 आ रहा है क्योंकि यहाँ पर 2 numbers common है और हमें least common multiplication के लिए जो result आएगा वो 60 ही आएगा next formula जो हमारा है round जिसके लिए हम use करते हैं अपने decimal places में कितने digits हम show कराना चाते हैं suppose यहाँ पर हमने 12.99 लिया है और यहाँ पर हम 1 parameter यहाँ पर show कराना चाते हैं तो उस case में हमारा हो गया है 13 क्योंकि 12.99 आपका point के बाद number है वो 5 से above है इसलिए उस case में यहाँ पर number 13 में बदल चुका है अगर हम यहाँ पर लेते 12.39 और उस case में आप देखेंगे 12.4 यहाँ पर increment हो गया है तो round basically use होता है जो भी आप decimal places देखना चाते हैं आप decimal अगर 5 हैं तो आप यहाँ पर parameter pass करा सकते हैं 2 या 3 उस case में यहाँ पर आपको उतने number शो होंगे suppose यहाँ पर मैंने और digits add करा दिये हैं और कोमे के बाद मैंने यहाँ पर define करा है 2 उस case में जो हमारा third number है क्योंकि वो 5 से बड़ा है तो हमारा जो round up number आएगा वो आएगा 12.4 अब decimal places को यहाँ पर increment करा सकते हैं क्योंकि वो हमारा zero places था इसलिए वो यहाँ पर ignore हो चुका है आप यहाँ पर उसको decimal को बढ़ा सकते हैं आप चाहें यहाँ पर three number चेंज कर दीजे फिर आपको three decimal places यहाँ पर show होंगे तो यह था हमारा round formula round down और round up हमारा formula और use होगा round up हमारा next number को increment कर देगा suppose यहाँ पर हम लेले 12.01 हम सीधा सीधा इसको round up करना चाहते हैं तो decimal places हमें यहाँ पर नहीं देने हैं हमें decimal places zero रखना है तो उस case में क्या होगा 12.01 जो की हमारा छोटा number है वो next number में यहाँ पर बदल जाएगा यानि कि enter करने पर हमें result मिल जाएगा 13 लेकिन round down उसी base value को यहाँ पर रखता है suppose मैं यहाँ पर 12.99 क्यों न लेलू यहाँ पर round down हमारा basically base number को ही रखेगा तो यही फरक है हमारा round, round down और round up में तो यह सारे formula हम देख चुके हैं यह PDF में explanation आपको define है जो आप download कर सकते हैं website पर अगर आप paid member है self-adhyan website के अब हम देख लेते हैं some product formula को हम कैसे use करेंगे जो की basically हमारा use होता है array को selection कराने पर उसके total multiplication को show कराना example के लिए हम यहाँ पर sheet के data को पहले हटा देते हैं और use कर देते हैं product और उसकी quantity product का जो भी हमारा price है वो हम A column में define करेंगे और उससे related quantity हम B column में define करेंगे suppose किसी product का 120 रुपे है किसी product का 90 रुपीज है यहाँ पर decimal places show रहा है क्योंकि हमने इसे manually increment करा था और किसी product का 50 रुपीज है जिसकी हमने quantities करीदी हैं 3, 4 and 5 अब हमें इनका multiply करने के बाद इनका sum निकालने का जो rule है मतलब हम अगर multiple formula लगाते हैं पहले product और फिर sum तो यहाँ पर दो-दो formula हम इस्तिमाल करेंगे लेकिन हम उन दोनो formula की जगए एक ही formula के इस्तिमाल करेंगे sum product sum product के बाद हम अपने पहले एर्ए को define करेंगे जो कि है हमारा product price और कोमे के बाद हम define करेंगे अपना दूसरा array ऐसा करने के बाद जब हम parenthesis को close कर देंगे और enter press करेंगे तो हमारा product का जो हमारा product का price है उसके quantity हैं सब को multiplication करने के बाद उन सभी का जो total bill है वो हमें यहाँ पर show रहा है यानि कि हमें दो-दो formula का इस्तेमाल ना करके एक ही simple formula से हम उनका multiplication और sum कर सकते हैं अब अगर हम इसे detail में देखें कैसे हम इसको use करा था तो जैसे suppose हम product कर देते हैं दोनों का इस तरीके से हम यहाँ से drag कर देते हैं 270 रुपे तो यह formula दो-दो बार हम अलग-अलग use न करके सीधा sum product formula को use कर सकते हैं hopefully आपको अच्छे से clear हो चुका होगा mathematicals related हम सभी formula अब सीख चुके हैं इसी के base पे हमारे कुछ practice exercise है मैं चाहूँगा कि यह आप अपने end पे खुछ से practice करें जैसे LCM निकालना है आपको 24 और 36 का तो simple आपको as a parameter दो value यहाँ पर देनी है 24 और 36 यहाँ से आपको value का result जो भी है वो निकल के आ जाएगा इसी तरीके से GCD आपको निकालना है 18-24-36 नमबर का वो भी आप formula अप्लाइ करेंगे A2 cell में आपको product का use करना है और 6, 7, 8 का यहाँ पर use करते हूँ इन सबकी value return करानी है जो भी multiplication होके return होगी round up आपको use करना है round आपको use करना है factorial आपको निकालना है 6 नमबर का square root आपको निकालना है A7 cell के अंदर 99 नमबर का A8 में आपको 9 की power 5 तक calculate करनी है जो कि power function का हम use करके निकाल सकते है और उसके बाद A9 से A18 तक आपको एक से लेके 10 तक के नमबर रखने है उसके बाद आपका formula apply करना है sum का और sum उनका करना है जिनका number 5 से कम है और आपको यह sum if formula का इस्तमाल करते हुए use करना है तो यह सभी formula आप as a practice use करेंगे और आपने जो भी वीडियो देखे हैं उसी के आधार पर आपको यहाँ पर practice exercise दी गई है hopefully यह वीडियो आपको अच्छा लगा है अगर वीडियो आपको पसंद आया है आप इसे like कर सकते हैं अपने friends के साथ share करें जिनसे उनको भी help मिले excel tutorial को learn करने में आगे के अपडिशन के लिए आप जुड़े रहिए self अधन के साथ thank you हुआ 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 है